एवरीवन, आज हम व्यष्टि अर्थशास्त्र के वस्तुनिष्ठ प्रश्न MCQs लेसन वन के लेने जा रहे हैं। ये माइक्रो इकोनॉमिक्स है आपका व्यष्टि अर्थशास्त्र, जिसका परिचय लेसन है। ये इसके जो आपके MCQs हैं वो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में आते हैं, UPSC, SSC, state PSC, railway, banking. तो इसको बहुत ध्यान से पढ़िएगा और याद करिएगा। चलते हैं हम पहले क्वेश्चन पे। अर्थशास्त्र वो विज्ञान है जो मानव व्यवहार का अध्ययन साध्यों और सीमित वैकल्पिक प्रयोगों वाले साधनों के बीच संबंध के रूप में करता है। ये कथन किसका है? चार ऑप्शन दिए हैं, इसमें से गा ऑप्शन सही है, रॉबिन्स। क्वेश्चन नंबर दो है, आवश्यकता विहीनता की संकल्पना का प्रतिपादन किया था। इसमें भी चार ऑप्शन है, लेकिन इसका खा ऑप्शन जे के मेहता सही है। तीसरा प्रश्न है, अर्थशास्त्र के जनक कौन कहे जाते हैं? ये सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और इसमें भी चार ऑप्शन है। अर्थशास्त्र के जनक एडम स्मिथ माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर चार, प्रोफेसर रॉबिन्स के अनुसार अर्थशास्त्र क्या है? चार ऑप्शन है, इसमें खा ऑप्शन सही है, केवल वास्तविक विज्ञान। क्वेश्चन नंबर पाँच है, सुख की प्राप्ति ही मानव जीवन का लक्ष्य है, किस भारतीय विचारक से संबंधित है? चार ऑप्शन है, इसमें आंसर का सही है, जे के मेहता। क्वेश्चन नंबर छः है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें भी चार ऑप्शन दिए हैं, उत्तर का सही है, का ऑप्शन सही है, हमारी आवश्यकता सदा सहायक से अधिक होती हैं। क्वेश्चन नंबर सात है, भौतिक समस्या का नाम बताएं जो अर्थशास्त्र अध्ययन के एक विषय सामग्री के रूप में खोजा गया है। चार ऑप्शन हैं, इसमें खा ऑप्शन सही है, बेरोजगारी। इसके बाद है, निम्नलिखित में से किससे पश्चिमी अर्थशास्त्र के सूचकांक का अध्ययन किया जाएगा? तो चार ऑप्शन दिए हैं, इसमें आपका पहला ऑप्शन उद्योग सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन है, निम्नलिखित में से किससे समष्टि अर्थशास्त्र के रिकॉर्ड का अध्ययन किया जाएगा? इसमें भी चार ऑप्शन हैं, तो समष्टि अर्थशास्त्र का जो अध्ययन किया जाएगा वो है राष्ट्रीय आय, यानी खा ऑप्शन सही है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या उत्पादन किए जाए निर्णय लेने के लिए क्या सिद्धांत है? इसमें भी चार ऑप्शन हैं, तो इसमें ऑप्शन का सही है, जहां समग्र पात्रता अधिकतम हो। तो ये आपके सारे ऑप्शन और क्वेश्चन हमने बताए हैं, इसको याद कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर अच्छा लगा हो। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। Thank you for watching.